दोस्तों, उत्तर प्रदेश के सभी टीचर्स एस्पिरेंट के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत ही गुड न्यूज़ है। और न्यूज़ ये है कि पिछली दो शिक्षक भर्तियों के लिहाज से एक तीसरी शिक्षक भर्ती का ऐलान इसी माह किया जा सकता है। इसमें पदों की संख्या बहुत अधिक है, कुल मिला के सत्तर हज़ार से अधिक पद इस बार हो सकते हैं। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि UP TET कब होगी इसके बारे में भी निर्णय लिया जा चुका है। नई शिक्षक भर्ती UP TET के बाद होगी। जो पूरी खबर है वो आप हमारे साथ देखिए, पूरे वीडियो में आप हमारे साथ बने रहें। एक एक लाइन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों की नई शिक्षक भर्ती का ऐलान इसी माह होने के आसार हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर राजस्व परिषद अध्यक्ष मुकुल सिंघल की अगुवाई में बनी तीन सदस्यीय कमेटी पंद्रह दिनों से रिक्त पदों और विद्यालयों के पद निर्धारण प्रक्रिया को खंगाल रही है। नई शिक्षक भर्ती के लिहाज से देखा जाए तो यह सबसे बड़ी शिक्षक भर्ती हो सकती है, जिसमें सत्तर हजार से भी अधिक पद हो सकते हैं। वर्तमान में जो बेसिक स्कूल हैं उसमें शिक्षकों के सत्तर हजार से अधिक पद खाली होने की सूचना मिल रही है। कमेटी की रिपोर्ट सौंपने के बाद इस नई शिक्षक भर्ती का ऐलान मुख्यमंत्री के द्वारा किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, परिषदीय विद्यालयों के लिए नई शिक्षक भर्ती की मांग लंबे समय से हो रही है, ये आपने देखा होगा। बेसिक शिक्षा विभाग ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के दौरान शीर्ष कोर्ट में हलफनामा दिया था कि विभाग में इक्यावन हजार एक सौ बारह शिक्षकों के पद रिक्त हैं। पिछले वर्षों में हुई शिक्षक भर्ती के खाली पदों को नई शिक्षक भर्ती में जोड़ा जा सकता है और अड़सठ हजार पाँच सौ भर्ती जो कि अब तक पूरी नहीं हुई है, तो इसलिए रिक्त पदों को लेकर भी माथापच्ची की जा रही है कि ये जो रिक्त पद हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ के, उन पदों पर अभी जो काउंसलिंग जारी रखी जाए या उसको नई भर्ती में ऐड कर दिया जाए। वही फ्रेंड्स, अगर नई भर्ती में ऐड होता है तो ज़्यादा बेटर होगा। वहीं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के सारे पद तीन चरणों की काउंसलिंग के बाद ही भरे नहीं जा सके हैं। इधर जितने भी लोग रिटायर हुए हैं, सेवानिवृत्त हुए हैं और कोरोना काल में बहुत सारे टीचर ऐसे भी थे जो काल कवलित हो गए, तो उनकी संख्या को देखते हुए इस बार की जो शिक्षक भर्ती है पूरा ब्यौरा जुटाया जा रहा है। संकेत है कि कमेटी अपनी रिपोर्ट जल्द सौंप देगी, क्योंकि विलंब होने पर विधानसभा चुनाव से पहले भर्ती पूरी हो पाना मुश्किल होगा। तो यही वजह है कि बहुत जल्द से जल्द ये विज्ञापन आपके सामने होगा। और देखिए, प्रदेश में निःशुल्क और बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 लागू है। उसी की सिफारिशों के अनुरूप 2018 में शिक्षकों का पद निर्धारण करते हुए स्कूलों में बड़ी संख्या में प्रधानाध्यापक पद का अनुमोदन नहीं हुआ, लेकिन सरकार ने इन पदों को खत्म नहीं किया है। स्कूलों में छात्र शिक्षक अनुपात को दुरुस्त करने के लिए 2019 में भी पद निर्धारण प्रक्रिया चली थी। फिलहाल फ्रेंड्स, अगर बात करें UP TET के बारे में, तो भर्ती की तैयारियों के तहत UP TET नवंबर में कराने की तैयारी है और शासन ने परीक्षा संस्था से इस संबंध में प्रस्ताव मांगा है। मतलब UP TET के लिए आपके पास बहुत अधिक समय शेष नहीं बचा हुआ है, बस अक्टूबर आ ही गया है और अक्टूबर के बाद नवंबर में ये परीक्षा करवा ली जाएगी। तो फ्रेंड्स, जितने भी लोग UP TET की तैयारी कर रहे हैं, अब लोग सीरियसली लग जाएं UP TET की तैयारी में। और जो देखो, जो अक्टूबर और नवंबर का महीना है ये आपके लिए काफ़ी जो है मतलब एक तरीके से समझिए तो बहुत ही व्यस्त महीना होने वाला है और बहुत सारी परीक्षाएं होंगी, नई वैकेंसीज भी आपको देखने को मिलेंगी। UP triple S C, UP P S C के साथ साथ इलाहाबाद हाई कोर्ट की भी जो भर्ती होने वाली है वो भी है। तमाम चीज़ें हैं, यानी कि दो महीने आपके लिए बहुत अधिक व्यस्त होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मौके का लाभ उठाइए और ये, ये आपके लिए एक स्वर्णिम अवसर है। फिलहाल आप सभी को मैं ब्लेस करता हूँ कि आप लोग जो लोग मेहनत कर रहे हैं सबको इस वर्ष नौकरी मिले और सबके सपने पूरे हों। तो नई शिक्षक भर्ती इसी माह हो सकती है, इसका ऐलान इसी के साथ शीघ्र मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में दैनिक रोजगार समाचार के साथ। नमस्कार, जय हिंद।